जय हिंद, मैं Navin Kumar Singh. एलपी का फॉर्म भरना स्टार्ट हो गया है और छात्र लगातार फॉर्म भर रहे हैं। दो तीन बातों का उनका कन्फ्यूजन हमेशा रहता है। एक तो Document's के रिगार्डिंग, दूसरा बोर्ड के बोर्ड के सिलेक्शन के रिगार्डिंग। तो चूँकि दोनों अलग अलग बातें हैं तो पहला हमारा प्रयास होगा कि इस वीडियो में हम Document's से रिलेटेड जितने भी कन्फ्यूजन्स आपके होते हैं उसको हम दूर कर दें और दूसरे वीडियो स्पेशल हम बोर्ड के सिलेक्शन को लेकर के बना दें। इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि कौन-कौन सा आवश्यक Document's है, Document's आपका कैसे बनना है, खास करके इस Document's में आपका एनसीएल की बातें आएगी, ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट की बा, बातें आएंगी, ईबीसी सर्टिफिकेट की बातें आएंगी, इकोनॉमिकली बैकवर्ड कास्ट, इसके अलावा एससी एसटी कैटेगरी के। तो इसमें ज़्यादातर जो कंफ्यूजन रहता है कि सेंट्रल का, स्टेट का और भी बहुत सारी बातें हैं, लेकिन हम इसमें एक बगल से हम पूरा डिटेल चर्चा करेंगे डॉक्यूमेंटेशन के बारे में। आपको पूरा वीडियो लास्ट तक देखना चाहिए अगर थोड़ा भी कंफ्यूजन है तो, कि फॉर्म भरने से पहले ज़रूरी Document's के बारे में जानें। आप आप देख लीजिए कि हालांकि ये एलपी से रिलेटेड है, लेकिन technician के लिए भी ये चीज़ लागू होगा Document's के बारे में। तो सबसे पहले आपको ये जानना है कि अपेयरिंग वाले कैंडिडेट को, चाहे आप आईटीआई अपेयरिंग हो, डिप्लोमा अपेयरिंग हो या बीटेक अपेयरिंग हो, इनको मौका रेलवे नहीं देती है अपेयरिंग वाले कैंडिडेट को, क्योंकि आप जब फॉर्म भरते हैं तो उसमें सर्टिफिकेट नंबर दिखाना होता है। तो अपेयरिंग वाले अगर बच्चे रहेंगे तो उनके पास सर्टिफिकेट नंबर नहीं होगा, इसलिए करके वो फॉर्म भर नहीं सकते हैं। तो अपेयरिंग वाले बच्चे फॉर्म नहीं भरेंगे, ये क्लियर आपका है। उसके बाद आप देख लीजिए, शुरुआत करेंगे, चूंकि टेंथ प्लस आईटीआई या फिर इसके बाद डिप्लोमा या बीटेक की बातें होती है, ये तीनों बच्चे इसमें फॉर्म भर सकते हैं। तो ये ज़रूरी है। टेंथ का Document's में क्या लगना है, सबसे पहले ये देखना है कि मार्कशीट, फिर उसके बाद सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट में ओरिजिनल या प्रोविजनल दोनों में से कोई भी चलेगा, उसका नंबर आपको देना होता है। अगर आपका ओरिजिनल सर्टिफिकेट का नंबर नहीं है तो प्रोविजनल का भी नंबर आपका चलेगा, लेकिन मार्कशीट है तो मार्कशीट से रिलेटेड भी जो उसमें इंफॉर्मेशन आपको भरना होता है ये ज़रूरी है, मार्कशीट और सर्टिफिकेट। उसके बाद चूँकि वही बात जो अभी हम बताए कि अगर सर्टिफिकेट में नेम में अगर मिस्टेक है तो उसको ठीक करवा लें, आ, नहीं तो कई बार क्या होता है कि अगर माइनर मिस्टेक होता है, फॉर्म आप डाल देते हैं तो बाद में भी एफिडेविट बनवा लें या फिर उसको आ, बाद में भी सुधरवा करके आप जमा कर सकते हैं, बहुत मेजर नहीं होता है। लेकिन बेहतर ये होगा कि अगर अभी वर्तमान में सुधार हो जाता है ज़्यादा अच्छा है।
इसके बाद आईटीआई सर्टिफिकेट, आईटीआई सर्टिफिकेट आपको देना होता है, या फिर जो टेक्निकल क्वालिफिकेशन की बातें हैं उसमें आईटीआई, डिप्लोमा सर्टिफिकेट या बीटेक सर्टिफिकेट, जो भी एप्ली अप्लीकेंट है, जो भी आपका लागू होता है वो सर्टिफिकेट का नंबर आपको देना होता है। आईटीआई सर्टिफिकेट, डिप्लोमा सर्टिफिकेट या बीटेक सर्टिफिकेट। इसके बाद अब जो मेन मुद्दा आता है जहां सबसे ज़्यादा बच्चे कंफ्यूज करते हैं, ओबीसी का एनसीएल सर्टिफिकेट। अब आप देखेंगे कि ओबीसी का जब भी सर्टिफिकेट बनेगा तो इसमें दो भाग में इसको बांट बांट दिया जाता है, नॉन क्रीमी लेयर और क्रीमी लेयर। आपको पता होना चाहिए कि जब भी आप फॉर्म भरेंगे ये कॉलम आपका दिया हुआ रहता है। बहुत बच्चे जिनको पता नहीं होता है वो कई बार क्रीमी लेयर में टिक मारते हैं, कई बार नॉन क्रीमी लेयर में टिक मारते हैं। तो ये बात आप समझ लीजिए कि अगर 8 लाख एनुअली इनकम से कम आपका है तो ही नॉन क्रीमी लेयर यानी एनसीएल सर्टिफिकेट आपका बनेगा। अगर 8 लाख से कम का आय है तो एनसीएल बनेगा। और एनसीएल सर्टिफिकेट यानी नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट आपके पास रहेगा तो ही आपको इसके रिजर्वेशन का लाभ स्पेशली मिलेगा, नहीं तो आप यूआर कैटेगरी में काउंट किए जाएंगे। और क्रीमी लेयर हो गया कि अगर आपका 8 लाख से ज़्यादा का इनकम है परिवार की, तो उस परिस्थिति में क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट आपका इस कैटेगरी में आप आ जाएंगे और रिजर्वेशन का लाभ आपको नहीं मिलेगा। इसलिए करके ये दो बात आपको समझना बेहद जरूरी है कि नॉन क्रीमी लेयर क्या हुआ और क्रीमी लेयर क्या हुआ। तो आपको क्या करना है, नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट आपको देना है, जिसमें कि 8 लाख से कम का आमदनी है तो ही बनना है नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट। और ये सेंट्रल के फॉर्मेट पर ये होता है। जैसे कि आप जैसे बिहार के एग्जाम में बिहार सरकार का आप सर्टिफिकेट देते हैं, लेकिन सेंट्रल का जब एग्जाम होता है तो सेंट्रल का सर्टिफिकेट देना होता है उसके फॉर्मेट पे। इसमें दो फॉर्मेट होता है, एक रेलवे अपना अलग फॉर्मेट जारी करती है और एक नॉर्मल सेंट्रल गवर्नमेंट का फॉर्मेट होता है। तो जो अभी आप ऑनलाइन भी सर्टिफिकेट बनाते हैं तो उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट का बनता है, लिखा हुआ रहेगा आपका जरूर बिहार सरकार का, लेकिन अगर आप एसडीओ लेवल का सर्टिफिकेट बनाते हैं तो वो सेंट्रल गवर्नमेंट के फॉर्मेट पर आधारित होता है। तो इसलिए करके अगर रेलवे के फॉर्मेट पर नहीं भी आप डालते हैं तो बदले में वो भी अगर आप एसडीओ लेवल का non creamy layer certificate NCL बनवाते हैं तो आपका चलेगा, लेकिन वो सेंट्रल पर आधारित होना चाहिए, क्योंकि कई कास्ट ऐसे भी हैं जो कि स्टेट में उनको रिजर्वेशन का लाभ मिलता है, कैटेगरी में आते हैं, लेकिन सेंट्रल में वो यूआर कैटेगरी में आते हैं। इसलिए करके अगर सेंट्रल में यूआर में अगर आप आ रहे हैं तो स्टेट में जो अगर रिजर्वेशन कैटेगरी में आते हैं तो उसका लाभ आपको नहीं मिलेगा, उसी के अंतर्गत मिलेगा। लेकिन अगर यूआर कैटेगरी में सेंट्रल में आते हैं तो वहां पर आपका ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट भी आपका बनेगा। ये भी बात तय है, जो 10% आपको स्पेशल लाभ उसका मिलता है तो वो चीज़ भी आपको उसका लाभ मिलेगा। तो इस बातों पर ध्यान देना है कि नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट सेंट्रल फॉर्मेट पर होना चाहिए और एक साल वैलिड। आप देख रहे हैं कि जब भी ओबीसी सर्टिफिकेट बनता है तो ये जनरली एक साल के लिए वैलिड होता है, क्योंकि ओबीसी जब भी आप बनाएंगे तो आपका इनकम सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट, बर्थ सर्टिफिकेट, सॉरी आवासीय प्रमाण पत्र, ये सब मिला करके आपका ये सर्टिफिकेट बनता है। तो इनकम प्रत्येक साल बदलते रहती है, इसलिए करके एक साल के अंदर का होना चाहिए। जनरली क्या होता है, जो रेलवे में रूल लागू होता है कि लास्ट डेट आपका जब का हो रहा है तो उसके पहले के एक साल के अंदर का आपका सर्टिफिकेट बना हुआ होना चाहिए, क्योंकि जब भी आपका वेरिफिकेशन होता है तो अलग-अलग बोर्ड में कुछ-कुछ अलग-अलग बातें बोल दी जाती है या अलग-अलग टाइप से वेरिफिकेशन हो जाता है। कभी-कभी आपको करंट ओबीसी सर्टिफिकेट ही मांगा जाता है वेरिफिकेशन के टाइम में। कई बार आपको करंट सर्टिफिकेट के अलावे भी बोलेगा कि जिस समय आप फॉर्म भर रहे थे हमको उस समय का भी सर्टिफिकेट चाहिए। तो ये आपको ये जरूर होना चाहिए कि अभी लास्ट डेट के पहले का सर्टिफिकेट एक साल के अंदर का बना होना चाहिए, नहीं तो अगर मांग लेगा उस समय, अगर नहीं बना हुआ तो आपको परेशानी हो सकती है। इसलिए करके दोनों परिस्थिति के लिए आपको तैयार रहना है। उस समय का करंट ओबीसी भी आपको देना है और अभी का वर्तमान ओबीसी भी आपको मांग सकता है, इस बात को ध्यान रखना है। एक साल के अंदर का बना हुआ होना चाहिए। तो यही बातें हैं इसमें। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो एससी एसटी के केस में सेंट्रल के फॉर्मेट पर, रेल सेंट्रल के फॉर्मेट या रेलवे के फॉर्मेट पर, क्योंकि इसमें ट्रेवल पास भी आपका जारी होता है, एससी एसटी सर्टिफिकेट लगाते हैं, तो एससी एसटी के केस में सिर्फ आपका जाति प्रमाण पत्र बना हुआ है ब्लॉक लेवल से भी, तो वो भी आपका चलेगा, वहां आपको एससी एसटी के केस में दिक्कत नहीं होना है। एक चीज आप गौर करेंगे ईबीसी के केस में, ये ईबीसी हो गया economically backward classes, economically backward classes यानी कि आ, जिस भी परिवार का इनकम पचास हजार सालाना से कम है तो उसको इस कैटेगरी में रखा गया है, इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लासेस के कैटेगरी में। और अगर इसका पाँच सौ रुपया अगर आपको फी लगता है तो वहां पर आपको 50 परसेंट यानी ढाई सौ रुपया ही फी लगेगा, लेकिन पचास हजार से कम का इनकम होना चाहिए। तो मेरे ख्याल से ये सर्टिफिकेट नहीं ही बनाए तो बेहतर होगा, क्योंकि कई बार देखा गया है कि बच्चे अभी तो फॉर्म भर देते हैं इसके आधार पर, लेकिन बाद में जब सर्टिफिकेट मांगा जाता है तो जनरली कहीं पर भी अब पचास हजार से कम सर्टिफिकेट कम का सर्टिफिकेट बनाने में बहुत दिक्कत होता है, जनरली नहीं ही बनता है सर्टिफिकेट। तो इसलिए करके आपको आगे चल करके परेशानी हो सकती है, इसलिए इस कैटेगरी में आने से आप बचें आपको, क्योंकि इससे तो रिजर्वेशन का कोई मतलब नहीं है, आरक्षण का लाभ से कोई मतलब नहीं है। यहाँ पर सिर्फ आपको फी में रिले, रिलैक्सेशन के के लिए ही आप ये सर्टिफिकेट, ईबीसी सर्टिफिकेट आप बनाते हैं इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लासेस का, तो बाद में चल करके वेरिफिकेशन के टाइम में इसमें बहुत ज़्यादा परेशानी हो जाता है। इसलिए कोशिश करें ये सर्टिफिकेट नहीं ही लगाएं, आप नहीं देने का प्रयास करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। इसके बाद देखते हैं आधार कार्ड जरूरी है, तो आधार कार्ड में अगर कोई गलती है, एरर है, उसका करेक्शन ठीक करवा लें। आ, और वो भी करेक्शन जब करवाएं तो कई बार देखा जाता है नाम में गलती हो जाती है, फादर्स नाम में या दूसरे डेट ऑफ बर्थ में गलती होती है, तो ये टेंथ के टेंथ के सर्टिफिकेट के आधार पर इसको आप तैयार करवाएं आधार कार्ड तो बेहतर होगा। इसके बाद फोटो जिसका बैकग्राउंड व्हाइट होना चाहिए, कम से कम 20 से 25 फोटो आप सिमिलर फोटो अभी जो फॉर्म भरने में यूज करते हैं उस तरह का फोटो अभी ही बनवा करके रख लें, अधिक से अधिक फोटो, जिससे कि हर एक स्टेप में जब मांगा जाएगा फोटो तो सिमिलर फोटो ही देना है, आगे चल करके आपको दिक्कत ना हो जाए, इसलिए अधिक से अधिक संख्या में बनवा करके अभी आपको रख लेना चाहिए। और ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट, इसमें जिसमें 10% आपका आरक्षण का लाभ मिलता है, इसके अलावा ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट आपको देना होता है, ये भी आप एस डी ओ लेवल तक का दें, ज़्यादा बेहतर है। तो इतने Document's की जब चर्चा की बातें आती है तो इतने तरह का Document's का आपका यूज होता है। अब थोड़ा सा हम आगे बात कर लेते हैं कि चूंकि अगर आप रेलवे की तैयारी कर रहे हैं तो आप तो अब देख रहे हैं कि रेलवे की वैकेंसी हालांकि कम दिया गया है, लेकिन ये आश्वासन दिया गया है कि प्रत्येक साल वैकेंसी दी जाएगी। अब देखना है कि जो गवर्नमेंट आश्वासन दी है, रेल मंत्रालय आश्वासन दी है, तो कितनी हद तक इसको फॉलो करती है। लेकिन जिस हिसाब से अभी रेल मंत्री के द्वारा या रेल मंत्रालय के द्वारा लगातार अपनी बातों को, को पुख्ता तरीके से रखा जा रहा है, तो एक विश्वास किया जा सकता है कि प्रत्येक साल वैकेंसी इसकी आ जाएगी। पहले आपको पाँच साल में वैकेंसी आती थी, अब एक साल में चार से पाँच पाँच वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। ये एक्स्ट्रा लाभ हो सकता है क्योंकि आगे technician का भी 9000 वैकेंसी की बातें हैं और सिलेबस कमोबेश आपका वही है, वही चीज़ आपको पढ़ाई करना है, इसलिए बहुत दिक्कत नहीं होना है। इसलिए कि जो भी छात्र रेलवे की तैयारी लगातार कर रहे हैं, अगर उनको थोड़ा सा कोर्स के बारे में अगर जानकारी हो कि चूंकि कोर्स तो लगातार अपना चल रहा है, अपना ऐप है जो बच्चे ऑनलाइन करना चाहते हैं, ऑफलाइन दोनों मोड में कोर्स चल रहा है, और ऑफलाइन में हमारा saidpur more Bhikhna Pahari Center है पर चल रहा है, और मुसल्लापुर में हमारा किसान कोल्ड स्टोर जहां खान सर का कैंपस है वहां चल रहा है, और तीसरा हमारा बाजार समिति मेन गेट पे, तीनों जगह अभी आपका कोर्स हो रहा है। तो इसमें ऑनलाइन मोड में platform by navin kumar singh अपना ऐप है, कौन सा? तो platform by navin kumar singh app का नाम है, platform by navin kumar singh. अभी आप देख रहे हैं कि कई तरीके का कोर्स इसमें उपलब्ध है। अगर आप फुल कोर्स करना चाहते हैं तो ये चौबीस सौ निन्यानवे रुपया फी था इसका, लेकिन अब मात्र फुल कोर्स का नौ सौ निन्यानवे रुपया आपको फी लगना है। Platform by navin kumar singh app पे जाकर के नौ सौ निन्यानवे में सी बी टी वन और सी बी टी टू दोनों तरह का कोर्स आपको उपलब्ध हो जाएगा। इसमें आपका मैथ, रीजनिंग, साइंस के अलावा जो कि आपका पीटी में तो काम करेगा ही सीबीटी वन में, और ये सिलेबस सीबीटी टू में भी काम करना है। इसके अलावा बेसिक साइंस, इंजीनियरिंग ड्राइंग और ट्रेड, इन सारे पेपर की तैयारी मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपया में हो जाएगी। आप समझ सकते हैं कि दो सौ रुपया पर सब्जेक्ट भी नहीं पड़ा और ये एग्जाम तक आपका चलेगा। कम से कम चार से साढ़े चार महीने, पाँच महीने तक ये कोर्स आपका चलना है। आ, ये दोनों मोड में रहेगा, लाइव भी रहेगा, रिकॉर्डिंग मोड में भी, दोनों मोड में ये उपलब्ध रहेगा और मटेरियल्स वगैरह भी लगातार आपको मिलते रहेगा। तो इसमें देख रहे हैं कि जो पटना के बेस्ट फैकल्टी हैं, अमरजीत सर मैथ में देख लीजिए, साइंस में आप आशीष सर को देख लीजिए, अमित सर को रीजनिंग में देख लीजिए, ये इंजीनियर आशीष सर आपका इलेक्ट्रिकल में आ गया, मैकेनिकल में ये आशीष सर हो गए, यानी कि बेस्ट फैकल्टी के द्वारा पूरी बैचेज आप कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें आप देख रहे हैं कि अलग, अगर आपको सिर्फ फीटर ट्रेड पढ़ना हो, फीटर ट्रेड प्लस ईडी दोनों पोर्शन काफी मात्र चार सौ निन्यानवे रुपया आपको लगना है। फीटर प्लस ईडी मिला के चार सौ निन्यानवे रुपया आपको मात्र लगना है। समझिए इससे सस्ता क्या संभव है। और ये बिल्कुल फाउंडेशन लाइव टाइप का ये बैच है, मात्र चार सौ निन्यानवे में फीटर ईडी। और इसी तरीके से सामर्थ्य बैच है, आ, इसमें भी आप देख रहे हैं कि इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड सारा इसमें आ जाएगा। ग्यारह से बारह इसमें टाइम है। इसमें भी आपका ट्रेड यानी इलेक्ट्रिशियन प्लस ईडी दोनों सेक्शन मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये में आपका ये उपलब्ध हो जाएगा। इसके अलावा भी आप देख रहे हैं सीबीटी वन सीबीटी टू का इलेक्ट्रिकल ग्रुप का कंबाइंड बैच चौदह सौ निन्यानवे है। अभी तो ऑफर सरस्वती पूजा का दिया गया है, मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपये में इस पूरे कोर्स को कर सकते हैं। इसी तरीके से फीटर ट्रेड के अलावा ये अन्य एग्जाम में भी आपका उप, उपयोगी है। तो इस तरीके से देखा जा रहा है कि हर तरह का जो ड्राइवर के लिए कोर्स उपलब्ध होना चाहिए, सारा course platform by Navin Kumar Singh app आप खोलिएगा, वहां रजिस्टर्ड हो जाइएगा, वहां पर आप एएलपी ऑब्लिक technician करके एक कॉलम ही बना हुआ है, नहीं तो टेक्निकल करके कॉलम बना हुआ है, नहीं तो रेलवे करके कॉलम बना हुआ है, सब जगह ये बैचेज उपलब्ध करा दी गई है। अगर सिर्फ मैथ ही अमरजीत सर का करना चाहते हैं तो मात्र दो सौ निन्यानवे रुपया में आपका मैथ का बैच भी उपलब्ध है, पर्टिकुलर सब्जेक्ट वाइज भी और फुल सिलेबस का भी बैच उपलब्ध है एकदम मिनिमम कॉस्ट में। तो देख लेना है अगर जैसा आपको जरूरत हो। और अगर यहाँ आकर के करना चाहते हैं ऑफलाइन मोड में, अभी तो कई बैच हमारा चल रहा है और फिर इसके बाद 20 फरवरी से फिर नया बैच हमारा स्टार्ट हो रहा है। तो अगर अभी आके करना चाहते हैं तो मात्र पाँच हजार रुपया फी है, जिसमें कि पूरा CBT one CBT two offline में पूरा क्लासेस ऑनलाइन सहित आपको मिल जाएगा इतना कम फी में। तो देख लेना है जैसा आपको जरूरत महसूस हो। और टेस्ट अपना सैटरडे संडे सीबीटी वन सीबीटी टू का लगातार चल रहा है। और एक स्पेशल अपना ऐप है, अगर सिर्फ टेस्ट देना चाहते हैं तो प्लेटफॉर्म ऑनलाइन टेस्ट, वहां पर ओनली सिर्फ और सिर्फ टेस्ट आपका उपलब्ध है। तो चलिए इस वीडियो में हम इतना ही रखेंगे। धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक। खूब अच्छे से पढ़ाई कीजिए, खूब मन से पढ़ाई कीजिए।